नमस्कार बच्चों, आपका वीडियो में स्वागत है। बच्चों, आज की वीडियो हम लेकर के आए हैं। इस वीडियो में हम पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व कैसे किया जाता है वो स्टडी करने जा रहे हैं बच्चों। लेकिन उससे पहले मैं आपको दो लाइनें बोलना चाहता हूं। मैं आपको वो बात याद दिलाना चाहता हूं, जब हम डिफरेंशियल इक्वेशन की स्टडी करते थे ट्वेल्थ लेवल में, तो तब हम कुछ क्वेश्चंस सॉल्व करते थे और जो शुरुआत था फर्स्ट ऑर्डर फर्स्ट डिग्री का डिफरेंशियल इक्वेशन होता था, उसको हम method of separation of variable से सॉल्व करते थे। उसका मतलब ये था कि हम जो वेरिएबल्स होते थे लाइक वेरिएबल्स को उनकी तरफ ले जाते थे, एक्स को एक्स की तरफ ले जाते थे और वाई को वाई की तरफ ले जाते थे और फिर इंटीग्रल किया करते थे। बच्चों, कुछ ऐसा ही मेथड हमें पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए भी दिया गया है और वैसी हम स्टडी कुछ इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं। तो जो मैंने क्वेश्चंस लिए हैं बच्चों, वो क्वेश्चंस भी कुछ ऐसे ही हैं जो पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन के और फर्स्ट ऑर्डर के होंगे। तो आप देखें यदि ध्यान से, तो पहले तो हम टॉपिक की बात कर लेते हैं। टॉपिक क्या होगा हमारे इस वीडियो का बच्चों, वो है solution of partial differential equation by method of separation of variables. और इसमें आप देखें, शुरुआत में देखें तो del u over del x is equal to twice of del u over del t plus u. बच्चों क्वेश्चन आएगा कैसे, लिखा हुआ कैसे आएगा वो देख लीजिए। मैं यहां जगह कम होने की वजह से मैंने नहीं लिखा, लेकिन लिखा हुआ क्या आता है, solve by method of separation of variables. फिर से सुन लीजिए, solve by method of separation of variables से हमें ये सॉल्व करना है। ये फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, इतना हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है। और इस फर्स्ट क्वेश्चन की बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, वो सिखाना चाहता हूँ, वो आप सीखिएगा, बहुत बहुत जरूरी है आपके आने वाले कंटेंट के लिए और आने वाले वीडियोस के लिए। यदि आपको ये वीडियो समझ आती है तो आने वाली वीडियोज भी आपको ढंग से समझ आएंगी, अदरवाइज दिक्कतें होंगी। और इन क्वेश्चंस में भी आपको बहुत सारी दिक्कतें हो रही होंगी, तो मैं आज प्रयास करूंगा कि आपकी ये सब दिक्कतें दूर हो जाएं। तो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। Question number one. Question number one is del u over del x is equals to twice of del u over del t plus u। बच्चों ये हमारा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में मैं आपसे पूछता हूं कि यहां पर जो u जो होगा, यहां पर ये u किस किस से मिलके बना है, क्योंकि u किस किस के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट हो रहा है, वो x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट हो रहा है और t के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट हो रहा है। तो u जो मिलके बना होगा वो x और t से मिलकर बना होगा। बच्चों ये जो u है ये आपका डिपेंडेंट वेरिएबल कहलाता है, ध्यान रखिएगा। और ये जो x और t हैं ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल हैं। और हमेशा ध्यान रखिएगा, यदि आपने ऑर्डिनरी डिफरेंशिएशन मेरे से सीखा है, वैसे भी आपने सीखा होगा यदि किसी से भी, तो वहां पर आपको पता होगा डिपेंडेंट वेरिएबल और इंडिपेंडेंट वेरिएबल। इंडिपेंडेंट वेरिएबल जो कि इंडिपेंडेंट है, जो कि इनपुट है हमारे, ऐसे समझ लीजिए उनको कुछ भी रखा जा सकता है और इन वैल्यूज पे डिपेंड कर रहा है u, तो ऐसे में u depend करता है x और t पर, ये इनसे मिलकर बना, ये भी हमें बताया जा रहा है। तो बच्चों इस मेथड को, method of separation of variable को हम एक मल्टीप्लीकेशन मेथड के नाम से भी जानते हैं। तो हम यहां पर सॉल्यूशन लेट करते हैं, इस गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन का हम सॉल्यूशन लेट करते हैं कि let u is equals to, किस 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 से मिलके बना है? आप देखिएगा फ़ंक्शन x से मिलके बना है, हमने कहा कि फ़ंक्शन x से मिलके बना है और किस से मिलके बना है, t से मिलके बना है। तो जब कभी भी इसका सॉल्यूशन आएगा वो x और t की ही फॉर्म में आएगा, क्योंकि इनपुट जो देना है हमें वो x और t ही देना है। तो इसलिए हम ऐसे लिख सकते हैं u is a function of x and t। बच्चों इसको जैसे भी आपने माना हो, इसको हम एक शॉर्ट फॉर्म में, मैं इस f को f ना लिख करके कैपिटल X लिखता हूं, और ये जो t है इस t को जो ये साई फ़ंक्शन था इसको मैं कैपिटल T लेता हूं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, फाई साई जाई जो आपका मन करे वो ले सकते हो, बट किसी वजह से जिससे कि हमें अच्छा लगे, कुछ हमें दिक्कतें ना हो, इस वजह से मैंने बड़े इजी से ये रखे हैं नोटेशंस x और t। तो आप समझिए कैपिटल X में स्मॉल x के फंक्शन एलिमेंट्स हैं और इस कैपिटल T में स्मॉल t के एलिमेंट्स हैं। हो सकता है साइन हो, कॉस हो, ई टू द पावर हो, लॉग हो, कुछ भी हो सकता है, लेकिन वो t में है, यहां पर x में। बच्चों इसको इन शॉर्ट हम कैपिटल यू एक्स टी, और इसे जो हम लिखने चाहते हैं ये you let, इस u के अंदर जो भी u मिलके बनने वाला है, u के अंदर कौन है, x और t, वो इससे मिलके बनेगा। तो हमने लेट किया u, आप इसको शॉर्टकट माने तो ये दिखाने की जरूरत नहीं है, capital small x comma t, तो u is equals to x t हमने माना है। मीन्स अब आप ऐसे समझ लीजिए हमने जो u को लिया है वो कैपिटल एक्स टी लिया है। ये हमने सॉल्यूशन एज्यूम किया, ये नंबर टू। अब पहला क्वेश्चन है तो बहुत ज्यादा कुछ समझने की जरूरत है तो वो समझ लेते हैं। अब हम नेक्स्ट में अब इसमें डिफरेंशिएट करते हैं बच्चे। तो जब हम del u over del x find out करेंगे, इसको इस वाले को हम x के रेस्पेक्ट में करते हैं, तो बच्चों t तो कांस्टेंट होगा, ध्यान रखिएगा। पार्शियल डिफरेंशिएशन करें, दिस इज पार्शियल डिफरेंशिएशन. जब t कांस्टेंट होगा तो x का डिफरेंशिएशन x डैश। यदि मैं आपसे, हमें इसकी भी जरूरत है तो इसे भी सॉल्व कर लेते हैं। मैं पूछूं यदि आपसे कि del u over del t क्या होगा, तो हम कहेंगे x कांस्टेंट है और t का डिफरेंशिएशन t डैश, क्योंकि वो स्मॉल t के रेस्पेक्ट में हो रहा है, यहां पर कैपिटल एक्स स्मॉल x के रेस्पेक्ट में हो रहा है। तो इन दो बातों का हमें विशेष ध्यान रखना है। और बच्चों ये सब वैल्यूज हम उठा करके अपनी गिवन इक्वेशन वन में पुट करते हैं। आइए पुट कराइए, del u over del x x dash t है, is equals to twice of del u over del t x t dash है ये, प्लस बच्चों u को भी मत भूलिएगा, हमने u को एज्यूम किया है एक्स टी, ये एक्स टी आ गया। बच्चों ये वैल्यूज आ गई हैं। अब हम वेरिएबल्स को सेपरेट करना चाहते हैं कि वेरिएबल्स कैसे सेपरेट हों। इस वेरिएबल्स को सेपरेट करने के लिए सबसे अच्छा तरीका मैं आपको देता हूं, कुछ भी ऐसा नहीं है कि जिससे आप परेशान हो। जितना आपने एज्यूम कर रखा है u equal to x t, उससे सभी को डिवाइड कर लो। तो dividing by dividing by X t. तो जब आप डिवाइड करेंगे तो ये बच्चों x dash t upon x t twice of x t dash upon x t plus x t over x t cancel करें तो टी से t cancel, x dash over x, यहाँ से x से x cancel, two twice of t dash over t plus one. तो बच्चों हमारे पास ये वैल्यू आपकी आ गई, x dash over x equals to twice of t dash over t plus one. बच्चों यहां पर इतना करने के बाद हमें क्या कहना है कि ये वैल्यूज और ये वैल्यूज दोनों इक्वल है, this value is equals to this, but we don't know how much. तो हमने इसको एज्यूम कर लिया, suppose this value is equals to some constant which is k. ये k कुछ भी हो सकता है but it is constant. Okay, अब ऐसे में इससे क्या पता चलता है कि x डैश ओवर x भी k के इक्वल होगा, तो x डैश ओवर x को हमने k के इक्वल लिया। तो बच्चों यहां से यदि मैं इसे सॉल्व करूं, इंटीग्रेशन करें, क्योंकि हम इसे सॉल्व करना चाहते हैं कैपिटल एक्स हमारा निकालने का, हमारा जो मेन मकसद है अब हम करे जा रहे हैं अंधेरे में, हमें पता नहीं है, तो हमारे लिए अननोन कैपिटल एक्स और कैपिटल टी है, we have to find out the values of capital X and capital two T. तो अब हम यहां से कैपिटल एक्स निकालने की कोशिश करेंगे और पहले से सॉल्व कर लेते हैं। तो इसको हम इंटीग्रेट करते हैं, integrating with respect to small x we get. अब देखिए हमें क्या मिला, जब हम इसे इंटीग्रेशन करेंगे x dash over x d x, तो यहां पर के डी एक्स होगा बच्चों और प्लस एनी कांस्टेंट, वो कांस्टेंट लेंगे हम नेक्स्ट टाइम में कि क्या होने वाला है। क्यों? क्योंकि इसका डिफरेंशिएशन देख, ये देखिए अब हमारे पास ये वैल्यू है। तो मैं आपको एक बात यहां याद दिलाना चाहता हूं, मैंने लिखा cos x over sin x dx। तो बच्चों इसको हम t ले लेते हैं, sin x को t लेंगे तो उसका differentiation cos x dx dt है, तो dt अपॉन t होता है, तो dt अपॉन t आता है log t। ये कब पॉसिबल है? जब इस वाले का डिफरेंशिएशन भी यहीं पर अवेलेबल हो। तो वैसा ही मैं कुछ यहां बताना चाहता हूं कि x को यदि हम t लें तो x dash dx dt होगा, तो dt अपॉन t होगा log t, और log t का मतलब ये y, मतलब कि आप इस वैल्यू को आप log x लिखेंगे। होप आपको ये बात क्लियर हुई होगी, नहीं है तो फिर दोबारा से सुन सकते हो आप। एंड ये वैल्यू k कांस्टेंट, dx का इंटीग्रेशन दिस वन प्लस बच्चों जब कभी भी ऐसा हो यदि लॉग आ गया तो आप जानते हैं हम आर्बिट्रेरी कांस्टेंट भी लॉग लेते हैं। ये जरूरी नहीं है, यदि आप लॉग ना भी लेते तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता, बट अपनी इजीनेस के लिए हम ऐसा कर रहे हैं। बच्चों यदि हम इसको इधर लेके आते हैं तो log x minus log c one will be is equal to k x. यदि माइनस में होता है तो ये अपॉन में आ जाते हैं, तो log x upon c one जो होगा वो के एक्स होगा। और बच्चों आप ये भी जानते हो कि यदि हम log को इधर ले जाते हैं या एंटी लॉग लेते हैं तो इधर e to the power k x होगा, ये भली भांति जानते हो। तो ऐसे में जो x होगा वो c1 इधर आ गया, e to the power k x value आ गई बच्चों, ये कैपिटल X है। नाउ अभी काम बाकी है हमारा, हमें ये वैल्यू देखिए, ये वैल्यू भी k के इक्वल था तो इसे फिर लेते हैं, तो twice of t dash over t plus one is equals to k। मैं थोड़ा पेन बदल लेता हूं जिससे आपको ये रेक्टिफाई हो जाएगी इसके लिए ना। तो हम क्या करते हैं, twice of t dash over t is equals to k minus one, बच्चों ये लिया हमने, ज्यादा करना चाहें t dash over t is equals to k minus one over two, और अब हम इंटीग्रेट करते हैं with respect to small t, क्योंकि इन कैपिटल टी के अंदर स्मॉल टी है, इस वजह से हमें integration with respect to t करना है। इनके अंदर भी आपने देखा है स्मॉल और स्मॉल एक्स और स्मॉल टी से ही बने हुए थे, तो इसलिए हमें डिफरेंशियल इंटीग्रेशन यदि करना होगा तो या तो स्मॉल एक्स के रेस्पेक्ट में, स्मॉल टी के रेस्पेक्ट में, ये बात भी ध्यान रखनी है। तो आइए इसका इंटीग्रेशन, यदि हम इंटीग्रेशन करें तो ये तो लॉग टी होगा इसी तरीके से जैसे हमने यहां किया था, इज इक्वल्स टू ये आपका कांस्टेंट वैल्यू तो k minus one upon two into d t का इंटीग्रेशन टी होगा plus log of c two. तो बच्चों यहां पर हम ये लेते हैं log t minus log c two is equals to k minus one upon two t, ये log t upon c two होगा k minus one upon two into t। और बच्चों मैं डायरेक्ट लिखता हूं क्योंकि e to the power होगा तो e to the power k minus one upon two into t ये होगा और सी टू यहां पर आ जाएगा, तो this one will be t। बच्चों अब u is equal to, ये तो x भी आ गया हमारा, t भी आ गया, फाइनल आंसर क्या होना चाहिए था ये मैं हटा देता हूं यहां से। फाइनल आपको यदि स्क्रीनशॉट लेना तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं आप। अब फाइनल आंसर जो होता है हमारे पास वो था u is equals to x t। तो आइए बच्चों, हेंस हम क्या लिखना चाहते हैं, हेंस u किससे मिलके बना था xt, ये की इसकी वैल्यू थी capital X into capital T, या फिर इन शॉर्ट आप इसे u भी लिख सकते थे बट मैं नहीं लिख रहा। What is x? X was c one e to the power k x। बच्चों ये वैल्यू थी, दूसरी c two e to the power k minus one over two into t, this one. तो c one into c two, बच्चों c one into c two ये, ये भी कांस्टेंट, ये भी कांस्टेंट, तो इनकी मल्टीप्लाई कैपिटल C ले लिया, तो e to the power k x और ये पावर में और ये भी पावर में मल्टीप्लाई है तो ये ऐड हो जाएंगे, ये बातें आप सब जानते हो दिस वन। तो ये यू एक्स टी जो वैल्यू आई ये आ गया बच्चों। इस सॉल्यूशन का नाम रखते हैं हम जनरल सॉल्यूशन। विशेष ध्यान रखिएगा, जिस सॉल्यूशन के अंदर हमारे क्या आए हो, आर्बिट्रेरी कांस्टेंट आया हुआ हो, तो आप यहां ऐसे भी लिख सकते हो where c is c one c two. तो बच्चों अभी क्वेश्चन पूरा नहीं हुआ है क्योंकि इन्होंने ये दिया, एक कंडीशन दी हुई है हमारे पास, एक इनिशियल कंडीशन मिली हुई है, इसको बाउंड्री वैल्यू प्रॉब्लम और इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम्स के नाम से भी जानते हो, वो लेटर मैं आपको कुछ बातें बताऊंगा, लेकिन अभी क्वेश्चन हम करना सीख रहे हैं तो इस वजह से आप उस पर ध्यान दें, फिर हम आगे बढ़ेंगे जो आसान भी होगी बातें आपको सीखने के लिए।
तो बच्चों अब हमें ये अप्लाई करनी है, ये कंडीशन, ये सबसे लास्ट में ही हमें अप्लाई करनी है। और अप्लाई करने के लिए क्या करना होगा वो आप यहां आइएगा, ये सब हटा देता हूं मैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में से एक है ये सारे के सारे क्वेश्चंस। तो जब आप यहां पर इसमें देखिए हमें गिवन क्या है, व्हाट इज गिवन, गिवन है u x comma zero is six e to the power minus three x. बच्चों u किससे मिलके बना है, x से और t से, तो इसका मतलब t की जगह जीरो पुट करना होगा। तो हम क्या करते हैं, इसमें जो हमारे पास ये था इसमें t को जीरो रखते हैं, तो u x comma zero is given six e to the power minus three x. अब हम बच्चों इसमें पुट करते हैं तो c, c ऐसे ही रहेगा, e to the power k x ऐसे ही रहेगा। अब हमने t को जीरो पुट किया तो ये खत्म हुआ बच्चों, ये तो वैल्यू खत्म हो गई। तो अब ऐसे में यहां से यदि हम कंपेयर करें, अब आप मुझे कंपेयर कराइएगा कि ये comparing on comparing what will be the value of c, c will be six, ये रहा c, and what will be k, k will be minus three. तो ये दो वैल्यू हमें मिल गई क्योंकि k का भी पता नहीं था और c का भी पता नहीं था। ऐसे में finally what we will say, finally solution is u x t, ये सारी वैल्यू c और k हम इसी में ही पुट करते हैं। तो c तो सिक्स था, e to the power this will be minus three x plus k minus one, k था minus three, minus three minus one minus four, minus four upon two that is minus two t. तो बच्चों ये हमारा फाइनली पर्टिकुलर सॉल्यूशन आ गया इस डिफरेंशियल इक्वेशन के लिए। तो हमने क्या क्या किया मैं वो बात साफ कर चुका हूं, लेकिन मैं वर्बल तो आपको लिए बोल सकता हूं कि हमने क्या क्या किया था। पहला काम ये था कि आपको यहां पर यू एक्स टी जो ये आप लेके जो आए हो उसमें हमने पहले क्वेश्चन देखा था। क्वेश्चन हमारा ये था del u over del x is equal twice of del u over del t plus u. तो ऐसे में हमने देखा कि यू मिलके बना है एक्स और टी से, तो हमने सॉल्यूशन को लिया u is equal to x t. बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन में मैं लूंगा, अभी आपको समझाऊंगा, इसी बिहाफ पे मैं आपको कुछ बोलूं इससे पहले आप बहुत जल्दी से आ, ये जो आपके पास है इस क्वेश्चन का अब स्क्रीनशॉट ले लीजिए या लिख लीजिएगा, क्योंकि आपके लिए एज ए होमवर्क ये मिलने वाला है। जैसा क्वेश्चन आपने ये किया है वैसा ही क्वेश्चन ये कुछ है, तो आप इसको ट्राई करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा आपके लिए बच्चों। ठीक है, अब मैं वापस इस पे आता हूं। तो आपने देखो, देखा होगा ये यू, यू किससे मिलके बना है, एक्स और वाई से। अब टी नहीं है, अब स्मॉल एक्स और स्मॉल वाई से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में जब हम एज्यूम करेंगे वो u equal to x y लेंगे। तो आपने जितना भी समझा है, यदि आपको लगता है कि अभी भी कुछ समझने की तो फिर से आप इसको रिवाइज कर लो, मुझे पीछे ले जाइएगा बैक में, फिर से देखो, और जो मैं अब क्वेश्चन करने जा रहा हूं उससे आप सीखने की कोशिश करना, क्योंकि ये दो क्वेश्चन आपको बहुत बहुत मजबूती देंगे। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू लेते हैं बच्चों।
Question number two says, question number two is del u over del x is equals to 4 times del u over del y. This one is del u over del x, this is u, मैं ठीक से नहीं बना पा रहा, okay, del u over del x, this one, and condition is also given u0y is equals to 8 times e to the power minus 3y। बच्चों ये है क्वेश्चन। तो सबसे पहला हम काम लेट करते हैं कि लेट इसका सॉल्यूशन u किससे मिलके बनता है, स्मॉल x और स्मॉल y से, और इसको हम एज्यूम करेंगे दिस वन। आप इन शॉर्ट ये भी बात ध्यान में रखें कि ये स्मॉल x का एलिमेंट है या फंक्शन है, ये कैपिटल जो कैपिटल वाई है स्मॉल वाई का। तो अक्सर हम इन बातों को ना लिखें कि इसका फंक्शन है इसका फंक्शन है, सिर्फ हम ये लिखते हैं और हमारे माइंड में सेट रहता है स्मॉल एक्स के लिए कैपिटल एक्स लिखा जा रहा है और स्मॉल वाई के लिए कैपिटल वाई लिखा जा रहा है। इसके अंदर स्मॉल एक्स भरे पड़े हैं, इसके अंदर कैपिटल वाई के अंदर स्मॉल वाई भरे पड़े हैं। किस फॉर्म में? Sine, cos, log, e to the whatever, we don't know. Okay, now क्या करना क्या है, मैं यहीं से फिर पूछता हूं del u over del x क्या होगा। यदि मैं इसको, इस u को x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करता हूं तो y तो कांस्टेंट है और x जैसा भी होगा उसका डिफरेंशिएशन x डैश होगा, क्योंकि पार्शियल डिफरेंशिएशन कर रहे हो। Del u over del y यदि आप लेते हो तो इस एक्स वाई को करते हो आप, y के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं तो x तो कांस्टेंट है, y के अंदर जैसा भी होगा, कॉस है तो साइन हो जाएगा, कुछ और है तो उसके ऐसे हो जाएगा, बट अभी तो हमें नहीं पता कि वो कैपिटल वाई के अंदर कैसे स्मॉल वाई भरे पड़े हैं, तो हमने कहा कि उसका डिफरेंशिएशन एक्स वाई डैश होगा। बच्चों और कहीं कुछ दिख नहीं रहा हमने, तो ये सब वैल्यूज मैं पुट करता हूं इसमें वन में, तो पुटिंग इन वन, इसको मैं वन एज्यूम कर लेता हूं जिससे दिक्कत ना आए, ये two, so putting all values in one, तो वन में जब हम पुट करेंगे तो del u over del x, x dash y is equals to four times x y dash. बच्चों ये वैल्यू आ गई। अब देखो ये तो इससे अलावा कुछ नहीं है। अब हमें वेरिएबल्स को सेपरेट करना है। वैसे तो इसमें तो कोई दिक्कत थी नहीं कि आप x को x के पास ले जाओ, y के y के पास ले जाओ, लेकिन फिर भी मैं बोलता हूं कि आप इसमें भी वही काम करें, ज्यादा बेहतर होगा। क्या जो हमने एज्यूम किया है एक्स वाई, उससे आप डिवाइड करें, बहुत आसानी से ये आपके क्या हो जाएंगे, वेरिएबल्स सेपरेट हो जाएंगे, जो कि मेथड कहता है। तो ये कितना आएगा, y से y कैंसिल होके x डैश ओवर x आएगा, यहां से x x कैंसिल होके four y dash over y आएगा ये वैल्यू। और हम क्या कहते रहे कि ये कैपिटल K या स्मॉल k के इक्वल हम इसको लेट कर लेते हैं। बच्चों ये सब रटी रटाई चीजें हैं, हर क्वेश्चन में आपको कुछ ऐसा ही करना होगा। तो शुरुआत इस वजह से अजीब लग रहा है, जैसे जैसे क्वेश्चंस बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आप अच्छे से सीखते रहोगे। ओके, तो ये x डैश ओवर x था। तो बच्चों अब मैं क्या करता हूं, पहले x डैश ओवर x को k लेता हूं, ये इक्वल ये वैल्यू इसके इक्वल होगी, ये वाली वैल्यू भी इसके इक्वल होगी। तो पहले हम इसे सॉल्व करते हैं और integrating with respect to small x, आपको पता है स्मॉल एक्स के रेस्पेक्ट में ही कर सकते हैं। तो जब हम इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो ये लॉग एक्स होगा। बार बार लिखना सही नहीं है, मैं पिछले क्वेश्चन में भी आपको समझा चुका हूं। इज इक्वल्स टू के, और जब हम इसका इंटीग्रेशन कर रहे हैं ऐसे तो dx का इंटीग्रेशन कितना होगा बच्चों, x होगा। तो के एक्स प्लस, अब लॉग में आ रहा है तो लॉग सी वन, मेरे हिसाब से मैं इसको डायरेक्ट लिख सकता हूं क्योंकि पिछली बार भी मैंने लिखा था, x is equal to c one e to the power k x, ये वैल्यू मैंने डायरेक्ट लिख ली, नहीं तो log x minus log c one is equal to k x, log x over c one is equal to k x, log इधर आता तो e to the power k x होता और सी वन की मल्टीप्लाई हो जाती। ये सब आपको पता होना चाहिए अब। ओके बच्चों, नाउ क्या करना है, हमें इसको रखते हैं four y dash over y is equals to k, ये के लिया तो हमने क्या किया, वाई डैश ओवर वाई को यहीं रहने देते हैं, के बाई फोर ले लेते हैं और बच्चों फिर इसको इंटीग्रेट करते हैं with respect to small y। और जब हम इसे करेंगे, ऐसे मैं आपको लिख दूं क्योंकि पता नहीं पिछली वाली बात ये वाली बात कितनी समझ आई है, तो इससे डर भी लगता है कि आपको समझ ना आए तो इस वीडियो का देखने का क्या फ़ायदा। तो ये अब बच्चों कांस्टेंट वैल्यू लेंगे, उसके अकॉर्डिंग पहले इंटीग्रेशन आने दो। तो इंटीग्रेशन इसका तो लॉग वाई होगा, अब आपको पता है is equals to k by four constant है, वन डी वाई या डी वाई का इंटीग्रेशन वाई और प्लस लॉग मैंने सी टू लिया, इसको उधर लेके आऊंगा तो log y minus c two होगा लॉग सी टू, ये is equal to k upon four y होगा और यहाँ से log y over c two is equals to k over four y और यहाँ पर बच्चों ये मैं डायरेक्ट लिखता हूँ y is equal to log इधर जाएगा तो e to the power k upon four y, upon में सी टू था तो ये अपॉन वाली वैल्यू यहाँ आ गई, ये आ गया। अब बच्चों फाइनल सॉल्यूशन की यदि मैं बात करूं तो फाइनल सॉल्यूशन जो हम पहले बोलते हैं general solution is, final solution तो बाद में बात करेंगे, पहले जनरल सॉल्यूशन। जनरल सॉल्यूशन वो होता है जिसके अंदर आर्बिट्रेरी कांस्टेंट आए हुए हों, कौन कौन, जैसे सी वन है, सी टू, ये कांस्टेंट यदि आए हुए हैं तो वो क्या है हमारे पास, जनरल सॉल्यूशन है। तो यू जो था हमारे पास एक्स वाई, उसको हमने माना था capital X into capital Y solution. तो कैपिटल एक्स सॉल्व करते हैं, कैपिटल एक्स हम पहले सॉल्व कर चुके हैं, ये वैल्यू लेके आए, कैपिटल वाई हम लेके आए c two e to the power k upon four y. बच्चों यदि सी वन और सी टू को मैं कैपिटल सी ले लूं, क्योंकि दो कांस्टेंट की मल्टीप्लीकेशन भी कांस्टेंट होती है, तो ये e to the power k x और ये भी मल्टीप्लाई में होगा तो plus k upon four y होगा। ये हमने यू या u of function x y ऐसे बोल सकते हैं, और वेयर यदि मन नहीं मानता तो c is equal to c one c two भी आप लिख सकते हो। बच्चों ये तो जनरल सॉल्यूशन हुआ, लेकिन फिर भी आप यदि देखें क्वेश्चन में तो ये हमारी कंडीशन स्टिल अभी भी बची हुई है eight times of e to the power minus three y, या यहाँ भी देख सकते हो। तो मैं आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, और फिर मैं या फिर यदि मेरी तो आपसे रिक्वेस्ट यही है कि आप कॉपी पेन लेकर के अपना क्वेश्चन को नोट डाउन करते रहो, साथ के साथ सीखते भी रहो, ज़्यादा बेहतर होता है। स्क्रीनशॉट तो ऐसे ही जब बल्क में कितने बनते रहते हैं जाते रहते हैं तो वो कुछ नहीं होते। तो मेरा ऐसा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप जब कभी भी मेरी वीडियोस देखें तो कॉपी पेन लेकर के, क्योंकि आपको क्वेश्चंस जरूर मिलने वाले हैं, तो कॉपी पेन लेकर के वीडियो देखने के तुरंत बाद क्वेश्चन सॉल्व कर लें, जिससे कि आपका काम पेंडिंग ना रहे और वो टॉपिक आपके लिए बड़े बहुत कम टाइम में ईजिली आपको आ भी जाए। तो ये आप इस रिक्वेस्ट को जरूर मानेंगे, ऐसा मुझे उम्मीद है। तो बच्चों यहां पर जब हम इसे सॉल्व कर लेते हैं, ये, ये यू था, अब इस यू की जरूरत बनेगी हमारी, तो मैं यहां से ये हटाता हूं। तो व्हाट इज यू, मैं फिर से लिखता हूं यहां पर, यू जो था हमारा c e to the power k x plus k upon four into y, बच्चों ये है, ओके ज़्यादा अच्छा नहीं चल रहा पेन। अब मैं आपसे पूछूं इट इज यू, और यू को आप यू लिखें या स्मॉल एक्स वाई के फंक्शन भी बताएं। अब बच्चों में क्या पुट करना है, देखो एक्स की जगह zero, so u zero y, that means x की जरा जीरो पुट करना है, ये गिवन कितना है, ये वैल्यू गिवन है c e to the power, ये वैल्यू जीरो हो गई क्योंकि के इंटू जीरो जीरो होगा, तो e to the power k upon four y, क्योंकि वाई की जगह तो वाई ही रहने दिया, कुछ भी ब्रेक नहीं हुआ। अब बच्चों सिर्फ हमें कंपेयर करनी है और कुछ नहीं करना, तो यहां लिखेंगे ऑन कंपेयरिंग, कंपेयरिंग कराइएगा तो c की वैल्यू एट आ गई, ये कंपेयर हो गया, और k अपॉन फोर जो कांस्टेंट है वो माइनस थ्री है, तो इससे पता चला कि k की वैल्यू माइनस ट्वेल्व आ गई बच्चों, दिस वन। तो ये सारी की सारी वैल्यू पुटिंग इस ई का नंबर इक्वेशन नंबर थ्री रखते हैं, तो putting in three, so what will be the value of u x y, c तो एट हुआ, e to the power minus ये ट्वेल्व था this one plus k upon four, आपको पता है के अपॉन फोर तो हमने माइनस थ्री लिया था, तो minus three y, it will be your answer. तो हम ऐसे अपने क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये बात समझ आई हुई होगी कि आप हम क्वेश्चंस ऐसे करते हैं। तो बच्चों मैं आपको एक ये क्वेश्चन दिया है कि ये आप फिफ्थ ट्राई करेंगे और ये वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, तो मैं इसमें सिर्फ ये दो क्वेश्चन रखता हूं और आपके लिए एक सिंगल क्वेश्चन देता हूं। तो वीडियो को तुरंत देखते ही आप अपने इन क्वेश्चंस को लिखेंगे और उस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, और बहुत जल्द आपको नेक्स्ट वीडियो मिलेगी। उस नेक्स्ट वीडियो में हम थर्ड क्वेश्चन को ट्राई करेंगे, फोर्थ क्वेश्चन को ट्राई करेंगे, और फिर यदि आप अलाउ करेंगे तो फिर इनके बारे में भी बात करेंगे या फिर आप खुद सॉल्व करेंगे। तो ये बातें सब आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगी। इतने आप इस क्वेश्चन को करके रखिएगा और नेक्स्ट वीडियो का वेट करिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।